क्या दोस्तों आपको पता है इन्वेस्ट इंडिया को 2020 का संयुक्त राष्ट्र निवेश प्रोत्साहन पुरस्कार किसने प्रदान किया है? हाल ही में सुर्खियों में रही अंजू बॉबी जॉर्ज किस खेल से जुड़ी हुई है? और इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2020 की थीम क्या रखी गई है? ऐसे ही तेरह बड़ी खबरों को कवर करते हुए हमने आज का बोले तो 9 दिसंबर का करंट अफेयर का वीडियो तैयार किया है। यह वीडियो लास्ट तक देखे, लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। और अभी तक आपने हमारी GK 2020 चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिए, क्योंकि आने वाले हर एक वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। इन्वेस्ट इंडिया को वर्ष 2020 का संयुक्त राष्ट्र निवेश प्रोत्साहन पुरस्कार किसने प्रदान किया है? तकरीबन 180 देशों में हमारा भारत के इन्वेस्ट इंडिया ने यह पुरस्कार प्राप्त किया है। तो यह हमारे भारत के लिए एक बहुत बड़ी उपलब्धि मानी जाती है, क्योंकि संयुक्त राष्ट्र निवेश प्रोत्साहन पुरस्कार इसी कोविड 19 की परिस्थिति में भी हमारे भारत देश ने जीता है और यह पुरस्कार प्रदान किया गया है UNCTAD यानी कि अंकटाड ने। तो व्यापार और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन यानी कि अंकटाड ने इन्वेस्ट इंडिया को संयुक्त राष्ट्र निवेश संवर्धन पुरस्कार 2020 के लिए विजेता घोषित किया है। और यहां आप इस इमेज को देखिए, यहां पर क्या लिखा है, a proud moment for India, Invest India wins UN investment promotion award 2020। और उन्होंने 180 प्रतिभागी देशों में यह पुरस्कार जीत लिया है और वो भी कोविड 19 की परिस्थिति में। तो यह पुरस्कार विश्व की निवेश संवर्धन एजेंसियों को उनकी उल्लेखनीय उपलब्धियों के लिए दिया जाता है, जो हाल ही में इन्वेस्ट इंडिया को दिया गया। और यह पुरस्कार हमारे भारत को कहां प्रोवाइड किया गया है? यह पुरस्कार जिनेवा में अंकटाड के मुख्यालय में आयोजित समारोह में प्रदान किया गया। और विजेता का चयन विश्व की 180 राष्ट्रीय निवेश संवर्धन एजेंसियों के कार्य के आधार पर यह किया जाता है। और यहां जब बात करते हैं अंकटाड की, UNCTAD, तो अंकटाड का पूरा नाम क्या होता है? United Nations Conference on Trade and Development. Hindi में कहे तो व्यापार और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन अंकटाड। और यह एक स्थायी अंतर सरकारी निकाय है। इसका हेडक्वार्टर कहां पर स्थित है? स्विट्जरलैंड के जिनेवा में। तो यह फैक्ट भी आपको याद रखने हैं। और इसी तरह हर क्वेश्चन से जुड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपके सामने रखता हूं। हमारा यह तरीका आपको अच्छा लगता है लाइक करना मत भूलिएगा। दूसरा क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, हाल ही में सुर्खियों में रही गोंड, मुडिया और मारिया जनजाति किस राज्य में निवास करती है? सुर्खियों में रही जनजाति जिसका नाम है गोंड, मुडिया और मारिया, यह जनजाति किस राज्य में पाई जाती है? छत्तीसगढ़ राज्य में। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है छत्तीसगढ़ राज्य। और यह जनजाति जो अपनी प्रोडक्ट्स है, जो वन उत्पाद है, वो ट्राइब्स इंडिया के जरिए अपने ऑनलाइन बिक्री करते हैं और इसीलिए यह जनजाति सुर्खियों में रही जो छत्तीसगढ़ में पाई जाती है। और हाल ही में इनसे जुड़े कुछ महत्वपूर्ण उत्पाद को ई मार्केट प्लेस के जरिए प्रोवाइड किया गया है। तो हाल ही में लॉन्च हुई भारत की सबसे बड़े हस्तशिल्प और ऑर्गेनिक उत्पादों के बाजार tribes India e market place ने जनजातीय उत्पादों और हस्तशिल्प का प्रदर्शन किया, जिससे यह पूरे देश के ग्राहकों तक पहुंच सके। जी हाँ, जो ट्राइब्स है उनकी जो प्रोडक्ट्स है वो यह ई मार्केट प्लेस के जरिए ऑनलाइन बिक्री करते हैं और उनकी आमदनी में भी बढ़ावा होता है। और सबसे पहले बात करें झारखंड की यह जनजाति की, तो झारखंड के ओराव जनजाति द्वारा तैयार किए गए विभिन्न फ्लेवर्स जैसे कि नारियल, तिल, बादाम, बेसन और मक्खन के स्वादिष्ट कुकीज शामिल है। और दूसरे राज्य की बात करें तो ऑर्गेनिक उत्पाद रेंज में 10 उत्पाद तमिलनाडु में मलयाली जनजाति से लिए गए हैं। कौन सी जनजाति? मलयाली जनजाति से यह 10 उत्पाद लिए गए हैं और इनमें ऑर्गेनिक पूर्ण बाजरा, ऑर्गेनिक चना, ऑर्गेनिक बाजरे के बिस्कुट, ऑर्गेनिक बाजरे के चावल की वैरायटी, हल्दी पाउडर और हल्बर साबुन भी इसमें शामिल है। दूसरे, तीसरे राज्य की बात करें तो ओडिशा। ओडिशा की खोंड जनजाति, इमेज में आप देख सकते हैं ओडिशा की खोंड जनजाति से इस हफ्ते 5 उत्पाद लिए गए हैं। इनमें साल रेसिन से बनी ऑर्गेनिक अगरबत्ती, ओडिशा की 300 से ज्यादा आदिवासी महिलाओं द्वारा तैयार किए गए ऑर्गेनिक मेथी पाउडर, सौंठी यानी कि जिसे हम सूखी अदरक कहते हैं वो सौंठी पाउडर, धनिया पाउडर और पंचफुटन, पंचफुटन यानी कि तड़का गार्निश मसाला, यह सभी प्रोडक्ट्स इसमें शामिल है। उसी भी ऑनलाइन दोस्तों बिक्री के लिए रखा गया है। और यहाँ क्वेश्चन में जिक्र किया गया है छत्तीसगढ़ का, तो छत्तीसगढ़ के गोंड, मुडिया और मारिया जनजाति की ओर से प्रत्यक्ष प्राकृतिक फॉरेस्ट फ्रेश शहद, इमेज में आप देख सकते हैं छत्तीसगढ़ का यह है फॉरेस्ट फ्रेश शहद भी शामिल किया गया है और यह शहद शुद्ध है और इसमें कोई भी इंग्रेडिएंट शामिल नहीं किए गए हैं। और लॉन्च का मुख्य आकर्षण रही वन तुलसी शहद। कौन सी? वन तुलसी शहद, जो कि प्रमाणित भी है। तो इसी तरह के प्रोडक्ट्स दोस्तों जो जनजाति के हैं वो ट्राइब्स इंडिया के जरिए ऑनलाइन बिक्री किए जा रहे हैं और इसमें योगदान देता है ट्राइब्स इंडिया यानी कि ट्राइफेड। तो ये ट्राइफेड क्या है?
जनजातीय कार्य मंत्रालय के अधीन TRIFED go vocal for local go tribal मंत्र पर काम करता है, क्योंकि यह पूरे देश में जनजातीय लोगों और उनकी आजीविका को लाभ पहुंचाने का कार्य करता है। और ट्राइफेड का पूरा नाम क्या होता है? Tribal cooperative marketing development federation of India limited. TRIFED का पूरा नाम है, वो भी आपको याद रखना है। और यहां जिक्र किया गया है छत्तीसगढ़ का, तो आप मैप में देखिए, मध्य प्रदेश से अलग हुआ यह छत्तीसगढ़, जिसके आसपास मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, तेलंगाना, यहाँ पर ओडिशा, झारखंड और थोड़ा सा उत्तर प्रदेश, इतने राज्यों से सटा हुआ है यह छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ का गठन कब हुआ? 1 नवंबर 2000 को। छत्तीसगढ़ की कैपिटल का नाम है रायपुर, लेकिन यह जो नया रायपुर है वो उनकी कैपिटल रायपुर से तकरीबन 40 किलोमीटर दूरी पर है और इस नया रायपुर का नाम बदलकर कर दिया गया है अटल नगर। छत्तीसगढ़ की राज्यपाल कौन है? अनुसुईया उइके। और छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री है भूपेश बघेल। तीसरा क्वेश्चन, इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2020 की थीम क्या रखी गई है? इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2020 की थीम इसी साल रखी गई है समावेशी नवाचार, स्मार्ट, सुरक्षित, स्थायी। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है option B, India mobile congress 2020 की थीम। और यहां पर देखिए, यहां उद्घाटन सत्र को हमारे प्रधानमंत्री श्री ने संबोधित किया। कब संबोधित किया? तो कल 8 दिसंबर थी। कल 8 दिसंबर को दोस्तों दस बजकर पैंतालीस मिनट पर हमारे प्राइम मिनिस्टर ने यह उद्घाटन सत्र को संबोधित किया। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदी ने 8 दिसंबर 2020 को सुबह दस बजकर पैंतालीस बजे virtual India mobile congress IAMC, IMC में उद्घाटन भाषण दिया। और आईएमसी 2020 का आयोजन किसके द्वारा किया जा रहा है? दूरसंचार विभाग भारत सरकार और cellular operators association of India के द्वारा यह इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2020 का आयोजन किया जा रहा है। और इंडिया मोबाइल कांग्रेस की बात करें तो इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2020 की थीम क्या रखी गई है? जैसा कि मैंने क्वेश्चन में बताया, समावेशी नवाचार, स्मार्ट, सुरक्षित, स्थायी, जो इस साल की थीम है। और यह इंडिया मोबाइल कांग्रेस किस उद्देश्य से प्रतिवर्ष आयोजित किया जाता है? प्रधानमंत्री के आत्मनिर्भर भारत, डिजिटल समावेशिता एवं सतत विकास, उद्यमिता और नवाचार के विजन को बढ़ावा देने में मदद करने हेतु यह इंडिया मोबाइल कांग्रेस का आयोजन किया जाता है, जो 8 दिसंबर से लेकर 10 दिसंबर तक चलेगा और विश्व की जाने माने जो इन्वेस्टर है वो इसमें हिस्सा ले रहे हैं और टेक्नोक्रेट्स भी।
चौथा क्वेश्चन, हाल ही में बनकर तैयार हुआ चौदह लेन का एक्सप्रेसवे दिल्ली को किस शहर से जोड़ेगा? दोस्तों चौदह लेन वाला हाल ही में एक एक्सप्रेसवे बनकर तैयार हो गया है और यह दिल्ली को जोड़ेगा मेरठ से, मेरठ से। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है मेरठ। और यहां पर पढ़ सकते हैं दोस्तों, दिल्ली मेरठ एक्सप्रेस यह बनकर अब तैयार हो गया है। तो दिल्ली मेरठ के बीच चौदह लेन का एक्सप्रेसवे भी जल्द ही इस क्षेत्र के लोगों को सेवा देने लगेगा। और जब यहाँ ट्रांसपोर्टेशन की बात करते हैं तो ट्रांसपोर्टेशन से जुड़े हुए कुछ हमारे केंद्र सरकार ने यहाँ दिल्ली और मेरठ से कनेक्टिविटी बढ़ाने हेतु महत्वपूर्ण कार्य किए हैं। जैसा कि देश का पहला rapid rail transport system Meerut से दिल्ली के बीच बन रहा है, जो हाल ही में शुरू किया गया है, उद्घाटन किया गया है। और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के अनेक जिलों को जोड़ने वाले गंगा एक्सप्रेसवे को योगी जी की सरकार पहले ही स्वीकृति दे चुकी है। कौन सा? गंगा एक्सप्रेस। तो गंगा एक्सप्रेस कौन से दो महत्वपूर्ण स्थानों को जोड़ने वाला है? तो याद रखो गंगा एक्सप्रेसवे वो भी मेरठ और प्रयागराज को जोड़ने वाला है। दोनों के बीच की दूरी लगभग है छह सौ सैंतीस किलोमीटर। और एक बात याद रखो, मुंबई और नागपुर के बीच महासमृद्धि मार्ग बनाया जा रहा है। कौन कौन से स्थान? मुंबई और नागपुर, और दोनों के बीच की जो दूरी है वो तकरीबन सात सौ एक किलोमीटर की है। तो यह महासमृद्धि मार्ग महाराष्ट्र में, गंगा एक्सप्रेसवे उत्तर प्रदेश में। और ग्रेटर नोएडा के जेवर में, यहां आप देख सकते हैं जेवर एयरपोर्ट। तो ग्रेटर नोएडा के जेवर में आधुनिक विश्व स्तरीय ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट से तो इस पूरे क्षेत्र की पहचान पूरी तरह बदल जाने वाली है। तो इसी तरह यहाँ ट्रांसपोर्टेशन से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण कदम केंद्र सरकार और राज्य सरकार की ओर से उठाए गए हैं। पांचवा क्वेश्चन, भारत अब ट्रैवल और टूरिज्म कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स में कौन से नंबर पर आ गया है? हमारा भारत देश travel and tourism competitiveness index 2019 की बात कर रहे हैं, तो इसमें हमारा भारत देश आ गया है चौंतीसवें स्थान पर। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है चौंतीसवें स्थान। तो 2013 में Bharat travel and tourism competitiveness index में बासठवें नंबर पर रुक पड़ा था। कौन से नंबर पर? बासठवें नंबर पर। और अब वहां से इतनी प्रगति हुई है कि वो पहुंच गया है चौंतीसवें स्थान पर। तो यहां आप इस चार्ट को देखिए कि हमारा India travel and tourism competitiveness index में 2013 में बासठवें स्थान पर था। दो साल बाद 2015 में बावनवें स्थान पर, 2017 में चालीसवें स्थान पर और 2019 में अब चौंतीसवें स्थान पर है इस मामले में। तो यह फैक्ट आपको याद रखने हैं।
छठा क्वेश्चन, हाल ही में सुर्खियों में रही अंजू बॉबी जॉर्ज किस खेल से जुड़ी है? इमेज में देख सकते हैं अंजू बॉबी जॉर्ज सुर्खियों में इसीलिए आई क्योंकि उन्होंने अपने जीवन की एक कहानी बताई, क्योंकि उनकी एक किडनी है वो फेल हो चुकी है, फिर भी एक किडनी के बलबूते उन्होंने इंटरनेशनल लेवल पर कई सारे मेडल हासिल किए हैं और इसीलिए अंजू बॉबी जॉर्ज किस खेल से जुड़ी हुई है वो मैंने यहाँ क्वेश्चन सेट किया है। बताइए कौन से खेल से? वो लंबी कूद यानी कि लॉन्ग जंप की एक जानी मानी हमारी भारतीय एथलेटिक्स अंजू बॉबी जॉर्ज वो लॉन्ग जंप से जुड़ी हुई है। उनके करियर की बात करें तो पेरिस में 2003 में विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप में कांस्य पदक जीता। भारतीय खेलों में इतिहास रचने वाली ओलंपियन अंजू बॉबी जॉर्ज ने कहा है कि उन्होंने एक किडनी के सहारे शीर्ष स्तर पर सफलताएं हासिल की है, यानी कि हमारे लिए एक मोटिवेशनल यह स्टोरी बन सकती है और उनके जीवन से हम कुछ सीख सकते हैं। और IAAF विश्व चैंपियनशिप जो पेरिस 2003 में आयोजित हुई, इसमें भारत की एकमात्र पदक विजेता रहे थे अंजू बॉबी जॉर्ज। और IAAF विश्व एथलेटिक्स फाइनल्स जो मोनाको में 2005 में आयोजित हुआ, इसमें हमारी अंजू बॉबी जॉर्ज ने गोल्ड पदक हासिल किया था। उनके करियर की बात करें तो वह ओलंपिक खेल 2004 में छठे स्थान पर रहे थे, लेकिन डोपिंग के मामले में एक जो खिलाड़ी थी छठवें स्थान पर, पांचवें स्थान पर और पांचवें स्थान पर जो खिलाड़ी थी उनको डिस्क्वालीफाई कर दिया गया और बाद में हमारी अंजू बॉबी जॉर्ज पांचवें रैंकर पर पहुंच गई थी। उन्होंने तब 6.83 मीटर कूद लगाई थी, लॉन्ग जंप, कितना हम भी नहीं लगा सकते, लेकिन हमारे इस महिला ने यह कर दिखाया और वे एक गुर्दे के सहारे यानी कि एक किडनी के सहारे विश्व में शीर्ष स्तर पर पहुंची थी। तो यह बात भी आपको याद रखनी है। सातवां क्वेश्चन, किसने नर्मदा प्राकृतिक सौंदर्य पुनर्स्थापना परियोजना को लागू करने के लिए भारतीय वन प्रबंधन संस्थान भोपाल के साथ समझौता किया है? हमारे नर्मदा प्राकृतिक सौंदर्य पुनर्स्थापना परियोजना को लागू करने के लिए हाल ही में एनटीपीसी ने भारतीय वन प्रबंधन संस्थान जो भोपाल में स्थित है, यहां पर देख सकते हैं, उनके साथ एक समझौता किया है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है एनटीपीसी। और 4 साल की यह परियोजना मध्य प्रदेश के खरगोन जिले में ओमकारेश्वर और महेश्वर बांधों के बीच नर्मदा नदी की चयनित सहायक नदियों के जल ग्रहण क्षेत्र में लागू की जाएगी। और बात याद रखो कि इस कार्यक्रम के तहत समान अनुपात में एनटीपीसी लिमिटेड और United States Agency for International Development से अनुदान सहायता के साथ साझेदारी की गई है। यानी कि एनटीपीसी और इसके साथ साझेदार है यूएसएआईडी, यानी कि पूरा नाम है United States Agency of International Development. Clear.
और एनटीपीसी की बात करें तो एनटीपीसी भारत की सबसे बड़ी विद्युत उत्पादक कंपनी है। एनटीपीसी का पूरा नाम क्या होता है? National thermal power corporation limited. और सन 2016 में विश्व की 2000 सबसे बड़ी कंपनियों में एनटीपीसी का 400वां स्थान था। एनटीपीसी की स्थापना कब हुई? 7 नवंबर 1975 को। एनटीपीसी का हेडक्वार्टर नई दिल्ली में स्थित है। आठवां क्वेश्चन, हाल ही में हरित ऊर्जा परियोजनाओं के लिए एसजेवीएन ने किसके साथ समझौता किया है? हरित ऊर्जा यानी कि अक्षय ऊर्जा परियोजनाओं के लिए एसजेवीएन ने हाल ही में इरेडा के साथ समझौता किया है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है इरेडा। नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के तहत आने वाला सार्वजनिक उपक्रम इरेडा हरित ऊर्जा परियोजनाओं के लिए एसजेवीएन को अपनी सेवाएं प्रदान करेगा। और एसजेवीएन के सीएमडी यानी कि प्रमुख एवं प्रबंध निदेशक कौन है? श्री नंदलाल शर्मा। और इस दिशा में कदम उठाए जा चुके हैं और वर्तमान में एसजेवीएन गुजरात में 100 मेगावाट की धोलेरा सौर ऊर्जा परियोजना और 100 मेगावाट की राघवेंद्रा सौर ऊर्जा परियोजना विकसित कर रहा है। तो हमें यह भी याद रखना है कि यह धोलेरा सौर ऊर्जा परियोजना किस राज्य में आकार ले रही है? गुजरात राज्य में, जिसकी क्षमता है 100 मेगावाट। एक और बात याद रखनी है कि 100 मेगावाट वाली राघवेंद्रा सौर ऊर्जा परियोजना भी हाल ही में विकसित हो रही है। और यहां बात करते हैं इरेडा की। इरेडा का पूरा नाम क्या होता है? Indian renewable energy development agency limited. और यह भारत सरकार के नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के प्रशासनिक नियंत्रण के अधीन कार्यरत एक मिनी रत्न श्रेणी वन की एक प्रकार की कंपनी है। और ग्रीन विंडो के लिए लगभग 20 मिलियन अमेरिकी डॉलर के आवंटन पर विचार भी किया जा रहा है इस मामले में। नवा क्वेश्चन, 5 या इससे अधिक व्यक्तियों द्वारा जुलूस, धरना प्रदर्शन, रैली और घेराव पर प्रतिबंध लगाने के लिए किस धारा को लागू कर दिया जाता है? जी हां दोस्तों, आपको भी पता है कि कल भारत बंद का ऐलान था और इस मामले में कई राज्यों में यह सीआरपीसी की जो एक धारा है वो लागू कर दी गई। और जब यह धारा लागू कर दी जाती है तो कोई भी 5 से अधिक व्यक्ति जुलूस, धरना प्रदर्शन, रैली या घेराव नहीं कर सकते। और इस धारा का नाम है दोस्तों धारा 144। जी हां, धारा 144 हाल ही में कई राज्यों में लागू कर दी गई और इसीलिए यह सीआरपीसी की धारा 144 सुर्खियों में रही। सीआरपीसी का पूरा नाम क्या होता है? तो याद रखो क्रिमिनल प्रोसीजर कोड। क्या? कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर, जो उन्नीस का है। तो सीआरपीसी की धारा 144 शांति कायम करने के लिए उस स्थिति में लगाई जाती है जब किसी तरह के सुरक्षा संबंधित खतरे या दंगे की आशंका हो, क्योंकि हाल ही में जब किसान आंदोलन चल रहा है तो इसी को देखते हुए शांति बनाए रखने के लिए सीआरपीसी का यह सेक्शन 144 लागू कर दिया गया। तो धारा 144 जहां लगती है उस इलाके में 5 या उससे ज्यादा आदमी एक साथ जमा नहीं हो सकते। धारा लागू करने के लिए इलाके के जिलाधिकारी द्वारा एक नोटिफिकेशन जारी किया जाता है। किसके द्वारा? जिला अधिकारी के द्वारा। तो क्या दोस्तों आपको पता है अखिलेश यादव को किस धारा के अंतर्गत पुलिस ने हिरासत में ले लिया है? आपको याद है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिए। सेक्शन 144 याद रखना करंट अफेयर में है। दसवां क्वेश्चन, आयुष मंत्रालय किसके साथ मिलकर एक आयुष निर्यात संवर्धन परिषद यानी कि एईपीसी की स्थापना करेगी? जी हां, हमारा आयुष मंत्रालय है वो वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के साथ मिलकर एक आयुष निर्यात संवर्धन परिषद की स्थापना करेगी, जिसके कारण जो आयुष के प्रोडक्ट्स है उसको हम निर्यात कर सके और आमदनी प्राप्त कर सकते हैं। तो आयुष मंत्रालय और वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय मिलकर आयुष निर्यात संवर्धन परिषद की स्थापना के लिए काम करेंगे और प्रस्तावित एईपीसी को आयुष मंत्रालय के तहत रखा जा सकता है। और एईपीसी इसका पूरा नाम क्या होता है? ए बोले तो आयुष, ई बोले तो एक्सपोर्ट, पी बोले तो प्रमोशन और सी बोले तो काउंसिल, यानी कि Ayush export promotion council. Okay, इसका हाल ही में स्थापना करने का विचार किया जा रहा है। और आयुष मंत्रालय की बात करते हैं, आयुष मंत्रालय के मंत्री कौन है? श्रीपद यशो नाइक, वो हमारे राज्य मंत्री है स्वतंत्र प्रभार आयुष मंत्रालय के। ओके, ये हम देख सकते हैं श्रीपद यशो नाइक को। और हमारे वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के मंत्री कौन है? पीयूष गोयल, जो यहां आप इमेज में देख सकते हैं। ग्यारहवां क्वेश्चन, भारत अंतरराष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव का आयोजन कहां किया जा, जाएगा? भारत अंतरराष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव, इंग्लिश में बोले तो इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल का आयोजन किया जा रहा है दोस्तों दिल्ली में नहीं, जयपुर में नहीं, गांधीनगर में नहीं, यह वर्चुअल तरीके से आयोजित हो रहा है भारत अंतरराष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव। यानी कि हमारा आंसर बन जाता है इनमें से कोई नहीं, क्योंकि पूरी तरह यह इवेंट है वो वर्चुअली फॉर्मेट में आयोजित की जा रही है। और कब आयोजित होगी? तो 22 से 25 दिसंबर 2020 के दौरान यह वर्चुअल तरीके से आयोजित होगी, यानी कि कोई भी लोकेशन नहीं है। तो भारत अंतरराष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2020 का 22 से 25 दिसंबर 2020 के दौरान वर्चुअल मंच पर आयोजित किया जा रहा है। और यह वर्चुअल मंच सबसे बड़ा विज्ञान महोत्सव भी है, यह बात याद रख लो, सबसे बड़ा विज्ञान महोत्सव है।
इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल 2020। और यह इस वर्ष के इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल की थीम क्या रखी गई है? आत्मनिर्भर भारत और वैश्विक कल्याण के लिए विज्ञान, जो इस साल की थीम रखी गई है। और इस वर्ष 9 श्रेणियों के तहत 41 कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल 2020 5 विभिन्न श्रेणियों में गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स को प्रविष्टियां भेजने का भी प्रयास करेगा। तो इसीलिए आपको इन पर नजर बनाए रखनी है कि क्या Guinness book of world records हमारे सामने आएंगे। भारत वर्ष 2015 से इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल विज्ञान के उत्साह का जश्न मनाता है और विज्ञान के विभिन्न क्षेत्रों के विशेषज्ञों को आम लोगों से जोड़ता है। विज्ञान यात्रा वो भी यह इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल का एक महत्वपूर्ण कार्यक्रम है। तो विज्ञान यात्रा भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव का एक प्रमुख आयोजन है, जिसका आयोजन किसने किया? तो 2 दिसंबर 2020 को स्वदेशी विज्ञान आंदोलन केरल ने कोच्चि में वर्चुअल मंच पर डॉक्टर अब्दुल कलाम विज्ञान यात्रा का आयोजन किया। बारहवां क्वेश्चन, फॉर्मूला 2 रेस जीतने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं? आपने कहीं आंसर में देखा है कि फॉर्मूला 1 जो कार रेस है वो हर बार लुइस हैमिल्टन जीत जाते हैं, लेकिन फॉर्मूला 2 रेस जीतने वाले पहले भारतीय बन गए हैं जिसका नाम है जेहान दरुवाला। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है जेहान दरुवाला। इमेज में आप देख सकते हैं, यहां पर पढ़िए, जेहान दरुवाला ने हाल ही में इस तरह की एक कार रेस को जीत लिया है। जेहान दरुवाला ने बहरीन में आयोजित वर्ष 2020 की Sakhir grand prix formula 2 race जीतने वाले पहले भारतीय बनकर इतिहास रच दिया है। और यह फॉर्मूला 2 सीजन की अंतिम दौड़ थी। फॉर्मूला 2 चैंपियनशिप एक दूसरे स्तर की सिंगल सीटर रेसिंग चैंपियनशिप है। और 22 वर्षीय जेहान दारूवाला वर्तमान में रेड बुल जूनियर टीम के सदस्य है। कौन सी टीम के? रेड बुल जूनियर टीम के सदस्य है और कार्लिन मोटर स्पोर्ट्स के लिए प्रतिस्पर्धा करते हैं। और दूसरे स्थान पर कौन रहा? तो जापानी के, जापान के युकी सुनाओदा दूसरे स्थान पर रहे और ब्रिटेन के डेनियल टिकटम वो तीसरे स्थान पर रहे हैं। तेरहवां question, reserve bank of India ने किस प्रणाली को साल के सभी दिनों और चौबीसों घंटों के लिए हाल ही में किए जाने की घोषणा की है? जी हां, एक प्रकार की प्रणाली है जिसे हम बोलते हैं आरटीजीएस। हमारी आरबीआई ने डिसीजन लिया है कि 14 दिसंबर से यह आरटीजीएस की जो सुविधा है वो चौबीसों घंटे और सभी दिनों के लिए अवेलेबल होगी। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है आरटीजीएस।
भारतीय रिजर्व बैंक ने real time gross settlement, short में बोले तो आरटीजीएस प्रणाली को साल के सभी दिनों चौबीसों घंटे के किए जाने की घोषणा की है और जो 14 दिसंबर 2020 को रात साढ़े बारह बजे से प्रभावी होगा। और यहां जिक्र किया गया है आरटीजीएस और इनके साथ N E E, N E F T और आईएमपीएस। तो इसका पूरा नाम क्या है वो आपको पता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिए। वर्तमान में आरटीजीएस प्रणाली ग्राहकों के लिए सुबह सात बजे से शाम छह बजे के बीच उपलब्ध है, लेकिन 14 दिसंबर से यह चौबीसों घंटे अवेलेबल होगी। और अब बात करते हैं लास्ट वीडियो के क्वेश्चन की। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, आकांक्षात्मक जिलों की रैंकिंग कौन जारी करता है? नीति आयोग। नीति आयोग आकांक्षात्मक जिलों की रैंकिंग जारी करता है और हाल ही में आकांक्षात-, आकांक्षात्मक जिलों की रैंकिंग में किसने पहला स्थान हासिल किया है वो भी मैंने आपको बताया था। और हमारे कई सब्सक्राइबर फ्रेंड है उन्होंने इस क्वेश्चन के बारे में डिटेल में लिखा। सभी दोस्तों को धन्यवाद। और इस क्वेश्चन का सही आंसर देने वाले कुछ सब्सक्राइबर फ्रेंड के नाम लेना चाहूंगा, वो है नारायण शिंदे, कटारिया अशोक, भरत देसाई, चौधरी सोनू, परमार संजू, मीरा राजपरा, जॉय पटेल, नीलेश राठौर और भी सब्सक्राइबर फ्रेंड है विश्व मेवाड़ा, नीलेश पाटनवाड़िया, हिनल प्रजापति। हमारे साथ नए सब्सक्राइबर जुड़ चुके हैं तो आपका भी हमारे चैनल में स्वागत। सुरेश भट्टी, वो राजस्थान से है, आपका आंसर बिल्कुल सही। चौधरी प्रतीक, पर्वत डामोर, किंजल कटारा, करण प्रजापति और भावना रोहित, योगेश रावत, चावड़ा अजय और आशीष राउत। सभी दोस्तों को बहुत बहुत धन्यवाद। और आज के वीडियो का क्वेश्चन ए रहा स्क्रीन पर, निम्न में से कौन सा संघ प्रकृति के संरक्षण के लिए अंतरराष्ट्रीय संघ है? हाल ही में यह संघ सुर्खियों में रहा कि कौन सा संघ प्रकृति के संरक्षण के लिए एक अंतरराष्ट्रीय संघ है और वो क्यों सुर्खियों में आया वो आपको याद है तो दोस्तों आंसर देना है नीचे कमेंट बॉक्स में, आंसर देना मत भूलिएगा। और वाकई में वीडियो अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है तो लाइक कीजिए और आपके दोस्तों को फेसबुक, व्हाट्सएप या टेलीग्राम के जरिए इस वीडियो की लिंक शेयर कीजिए। बस छोटी सी उम्मीद के साथ आज का वीडियो खत्म करते हैं, फिर मिलेंगे नए करंट अफेयर वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड जय हिंद।